Hey everybody and welcome back to anybody can learn GK. आज का हमारा पहला क्वेश्चन है concerning eco sensitive zone which of the following statement is correct. ये क्वेश्चन भाई आईएएस के 2014 के प्री में पूछा गया है। ये दो स्टेटमेंट हैं, इन दोनों में से कौन सी करेक्ट है या फिर दोनों करेक्ट हैं या फिर कोई भी नहीं। पहली स्टेटमेंट तो है eco sensitive zone are the areas that are declare under Wildlife Protection Act 1972। And second statement है the purpose of declaration of eco sensitive zone is to prohibit all kind of human activity in those zone except agriculture. यानी कि एग्रीकल्चर के अलावा सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ को रोक दिया जाता है, प्रतिबंध लगा दिया जाता है। तो इन दोनों स्टेटमेंट में से, इन चार ऑप्शन में से कौन सा आंसर सही है? हम इस क्वेश्चन का आंसर डिस्कस करेंगे भाई, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें देख लेते हैं। और अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आपके लिए कमेंट बॉक्स ओपन है, आप लोग इसका आंसर दीजिए। तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर देखेंगे भाई Ecology का पार्ट सेकंड। इससे पहले मैं फर्स्ट पार्ट भी डिस्कस कर चुका हूँ और एमसीक्यू सारे वही उठाए हैं जो पहले भी एग्जाम में आए हुए हैं और सारे ही क्वेश्चन किसी ना किसी स्टेट पीसीएस के अंदर आए हुए हैं। तो ये आपको पीसीएस में हेल्प तो करेगा ही, साथ में एसएससी में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, चाहे वो रेलवेज हो या पुलिस हो, इन सब में डेफिनेटली हेल्प करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर पहला पार्ट ना देखा हो तो यहाँ पे एक आई बटन आएगा, वहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा, साथ में मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे पार्ट टू। सबसे पहला क्वेश्चन है the transitional zone between two distinct community is known as, यानी कि दो डिस्टिंक्ट कम्युनिटी के बीच के ट्रांजिशनल जोन को क्या कहेंगे? तो उसको हम बोलेंगे भाई इकोटोन, यानी कि इसका आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब इकोटोन होता क्या है, अब हम वो देख लेते हैं भाई। जैसे क्वेश्चन के अंदर पूछा था कि ट्रांजिशन जोन को क्या बोलते हैं, तो बोलते हैं इकोटोन बोलते हैं भाई। जहाँ पर क्या होगा बेसिकली हम इस मैप से इजीली समझ पाएंगे कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे दो डिस्टिंक्ट कम्युनिटी हैं। इस तरफ आप ग्रासलैंड देख रहे हैं, इस तरफ फॉरेस्ट देख रहे हैं, और इन दोनों के बीच का जो एक ट्रांजिशनल जोन है या फिर जहाँ पे ओवरलैप करेंगे उस पार्ट को हम बोलेंगे इकोटोन। इसको और ज़्यादा अच्छे से समझने के लिए हम एक डायग्राम और देख लेते हैं भाई। जैसे कि हम देख पा रहे हैं इधर, ये इधर हम लोग देख पा रहे हैं कि इधर अलग कम्युनिटी है, इधर अलग अलग कम्युनिटी है, और बीच में ये जो ट्रांजिशनल जोन है इसी को इकोटोन बोला गया है। बेसिकली है क्या, the boundaries between two adjacent habitat, ठीक है। और एक बात देखने वाली इसमें यह है कि इसके अंदर जो है ये ऑफन रिच होएगा किसी चीज़ में, स्पेसीज की जो डाइवर्सिटी है यहाँ पे अच्छी खासी देखने को मिलेगी। तो आंसर हो जाएगा option number D. I hope आपको क्लियर होगा ये। उसके बाद है Which one of the following is an example of anthropogenic biome? Anthropogenic biome का मतलब क्या है कि भाई जहाँ पे ह्यूमन एक्टिविटी इन्वॉल्व हो जाती है भाई। तो एक एक करके हम चारों एग्जाम्पल को एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले है फ्रेश वाटर। फ्रेश वाटर हम बेसिकली उस वाटर को बोलते हैं जिसके अंदर डिजोल्व साल्ट और डिजोल्व सॉलिड की मात्रा जो है वो बहुत ही कम होती है। और फ्रेश वाटर की मैं एग्जांपल की बात करूँ तो ice sheet, ice caps, glacier, iceberg, ponds, lake, river, stream, इन सब चीज़ों के अंदर आती है फ्रेश वाटर। तो हालाँकि हम ये चीज़ देख पा रहे हैं कि इन सब चीज़ के अंदर भी ह्यूमन एक्टिविटी तो कोई नहीं है, ये सब नेचुरल एक्टिविटी है, तो इसको हम लोग एंथ्रोपोजेनिक बायोम नहीं बोलेंगे, यानी कि ये तो इसका आंसर नहीं है। उसके बाद सेकंड है ग्रासलैंड। ग्रासलैंड आप लोग इस इमेज में देख ही पा रहे हैं, ये भी क्या है भाई, एक नेचुरल अगर कोई खाली जगह पड़ी है तो उसके अंदर कुछ टाइम बाद हम घास अपने आप उगने लग जाता है और एक बहुत बड़ा ग्रास, अगर ये मतलब भूस्थल काफ़ी बड़ा हो तो ग्रासलैंड की फॉर्म ले लेती है, तो ये भी भाई नेचुरल अकरिंग है, तो इसका मतलब इसमें भी ह्यूमन एक्टिविटी नहीं हुई है। अब थर्ड है रेन फॉरेस्ट। रेन फॉरेस्ट आप इमेज में देख के समझ गए होंगे, वो एरिया जहाँ पे एवरग्रीन ट्रीज रहते हैं और जो रेनफॉल है, बारिश जो है वो वहाँ पर हाई अमाउंट में होती है, इसीलिए इसको अर्थ का ओल्डेस्ट लिविंग इकोसिस्टम भी कहा जाता है। तो अब हम ये भी देख पा रहे हैं कि भाई ये भी एक नेचुरली मेड है, यानी कि ये तीनों ऑप्शन तो है नहीं, अब रह गया कौन सा, चौथा डी। तो इसका आंसर है क्रॉपलैंड। क्रॉपलैंड वो लैंड है भाई जिसके अंदर हम लोग, यानी कि हम बोलते हैं इजी लैंग्वेज में एग्रीकल्चर लैंड को हम लोग क्रॉपलैंड बोलते हैं, जहाँ पर हम लोग फसल उगाते हैं। और फसल नेचुरली तो उगती नहीं है भाई, कौन सी एक्टिविटी है वो एंथ्रोपोजेनिक, यानी कि ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से होता है। आंसर है ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद है भाई ये क्वेश्चन आया था I S 2018 के अंदर कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। सबसे पहले है most of the world coral reef are in tropical water. सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कोरल एक्चुअली होता क्या है। ये बेसिकली क्या है, बना होता है टाइनी एनिमल, यानी कि एक छोटे छोटे एनिमल से बना होता है जिसको हम लोग पोलिप्स बोलते हैं। उनके कॉम्बिनेशन को, उनकी ब्रांच को हम लोग क्या बोलते हैं, कोरल बोलते हैं। और इनफैक्ट में ये क्या होते हैं, एक तरह के एनिमल होते हैं। इमेज में देखकर आपको क्लियर हो जाएगा कि मैं कोरल रीफ्स के बारे में बात कर रहा हूँ। तो ये बात कर रहा है कि ये ट्रॉपिकल वाटर में होते हैं। अब ट्रॉपिकल वाटर कौन से होते हैं भाई? ट्रॉपिकल वाटर वो हैं जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ, यानी कि अगर मैं इसको पूरा अर्थ बना देता हूँ, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, उसके बीच का जो एरिया है वो सारा ही ट्रॉपिकल ओशियन कंसीडर करते हैं हम लोग। तो भाई पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है कि ट्रॉपिकल वाटर के अंदर ही most of the coral reefs पाए जाते हैं। सेकेंड स्टेटमेंट है मोर देन वन थर्ड, यानी कि वन थर्ड जो कोरल रीफ है ये ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और फिलीपाइंस के अंदर पाए जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तो इस हिसाब से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, option number C, both of statement. Moving on to the next question. और हाँ, यहाँ पे जो वाटर टेम्परेचर होता है भाई बेसिकली थ्रू आउट क्या रहता है, सेम रहता है।
नेक्स्ट है ecology is permanent economy. ये स्लोगन किस टाइम पे, किस मोमेंट पे जो था रेस हुआ था भाई? ये जो स्लोगन है ये नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर, बेसिकली नाइन्टी थ्री, सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर के टाइम पे उत्तर प्रदेश, यानी कि अभी तो वो अलग हो चुका है, उत्तराखंड बन चुका है, यानी कि उस समय के उत्तर प्रदेश में हुआ था, या फिर हम बोल सकते हैं कि आज के उत्तराखंड में हुआ था। उस मूवमेंट का नाम है भाई चिपको आंदोलन। और वहाँ पे अगर मैं चिपको आंदोलन का नाम ले रहा हूँ तो सुंदरलाल बहुगुणा जी का नाम तो मैं लेना भूल ही नहीं सकता, क्योंकि इनकी वजह से ही ये जो है सक्सेसफुल हो पाया था। यानी कि वहाँ की एक ट्राइब थी भाई जिसने पेड़ों की कटाई के लिए पेड़ से जाकर चिपक गए थे ताकि पेड़ों को काटा ना जाए। अब इस क्वेश्चन का आंसर तो मैंने बता दिया है, अब आप लोगों के लिए क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है कि उत्तराखंड स्टेट कब बना? क्योंकि जब मैं नाइनटीन सेवेंटीज़ की बात कर रहा हूँ तो उत्तराखंड उत्तर प्रदेश का पार्ट था, तो खुद स्टेट उत्तराखंड कब बना ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले भाई अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। डेडिकेटेड अपलोड हमारे ये हैं, साथ में मैं संडे को भी बारह बजे दोपहर को अपलोड करता हूँ। और आप लोग अगर डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे हैं, टेलीग्राम पे हैं, Instagram पे हैं, आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और डेफिनेटली आपको सेंटर के और इन सभी स्टेट्स के एग्जाम में ये वीडियोस हेल्प करने वाली है अगर आप लोग पूरी कंसंट्रेशन से इसको देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिपको मूवमेंट किससे रिलेटेड है भाई? ये मैं बता चुका हूँ आपको कि ये क्या था, एक फॉरेस्ट कंजर्वेशन मूवमेंट था। तो इस हिसाब से मैं अगर सटीक ऑप्शन देखूँ तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही बैठेगा, प्लांट कंजर्वेशन। उसके बाद है ये क्वेश्चन भी भाई I S के दो हज़ार तेरह में पूछा गया था कि अगर मैं प्रोडक्टिविटी के हिसाब से लगाऊं तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में मेरे को लगाना है, यानी कि जिसकी प्रोडक्टिविटी सबसे ज़्यादा है वो पहले लगाना है और फिर कम वाला आगे लगाते जाना है। तो अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ocean, lake, grassland and mangroves. Discuss करते हैं भाई। बेसिकली प्रोडक्टिविटी क्या है, क्या चीज़? ये है रेट है जहाँ पे हम बायोमास प्रोडक्शन चेक करते हैं, यानी कि जहाँ का बायोमास प्रोडक्शन ज़्यादा होगा उसकी प्रोडक्टिविटी ज़्यादा, जहाँ पे कम उसकी प्रोडक्टिविटी सबसे कम। तो हम बात करेंगे अगर ओशियन की, ओशियन की जो प्रोडक्टिविटी है वो 50 ग्राम कार्बन पर स्क्वायर मीटर पर ईयर है, यानी कि सिर्फ 50 ग्राम कार्बन जो है इसकी प्रोडक्शन है। और अगर मैं लैंड्स की बात करूं उसकी 160 ग्राम है। उसके बाद मैंग्रोव्स की बात करूं, इसकी प्रोडक्टिविटी सबसे हाईएस्ट है भाई, जो कि 3300 से 6000 ग्राम कार्बन पर स्क्वायर मीटर पर ईयर है। तो सबसे ज़्यादा किसकी है? मैंग्रोव की है भाई। तो स्टार्ट किससे होगा? मैंग्रोव से होगा। तो ऑप्शन नंबर वन और डी तो हम निकाल देते हैं। और अब हमें एक चीज़ ये भी पता लग गई है कि सबसे कम प्रोडक्शन किसकी है भाई, ये है ओशियन की, यानी कि मैंग्रोव सबसे पहले होगा और ओशियन सबसे लास्ट में होगा। तो ऐसा ऑप्शन हम इजीली देख पा रहे हैं कि ऑप्शन नंबर सी है, और ये I S दो हज़ार तेरह में भी पूछा गया था। चलिए भाई नेक्स्ट बढ़ते हैं अब।
The measurement unit of ecological footprint is, यानी कि इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को हम किस तरह से मेजर करते हैं। बेसिकली होता क्या है भाई, ये एक तरह की अर्थ के इकोसिस्टम के ऊपर जो है ह्यूमन डिमांड है। अब इसमें डिमांड किस तरह की है कि भाई जो अब पीपल रह रहे हैं उनको भी पूरा हो और साथ में सस्टेन करे, यानी कि आने वाले टाइम में भी, आने वाली पीढ़ियों के लिए भी ये चीज़ बनी रहे। इसमें ये सब चीज़ें जो थी कंटेन करती हैं। लेकिन इसको मापने का तरीका क्या है भाई, हम इसको मापते हैं ग्लोबल हेक्टेयर के अंदर, यानी कि measurement unit of ecological footprint is global hectare, option number A. उसके बाद है कि जो मेराइन सिस्टम होता है भाई, क्योंकि हमें टेरेस्ट्रियल का तो पता है, काफ़ी ईजी है, जो मेराइन फूड चेन है उसका सीक्वेंस क्या है, ये भी I S 2014 में पूछा गया था भाई। सबसे पहले आते हैं भाई डाई एटम। ये क्या होते हैं भाई, ऑटोट्रोप्स होते हैं। ऑटोट्रोप्स का मतलब जो अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं। और डाई एटम्स को भाई कौन कंज्यूम करेगा, ये करेंगे क्रस्टोशियन। ये होते हैं हर्बीवोरस एनिमल जो डाई एटम को फीड, यानी कि उनके, उनको खाते हैं डाई एटम्स को। उसके बाद जो हेरिंग्स हैं वो कार्निवर एनिमल्स हैं जो कि क्रस्टोशियन को खाते हैं, यानी कि पहला होगा ऑप्शन डायटम्स, फिर क्रस्टोशियन, फिर हेरिंग्स, जो हम सीधा सीधा देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर ए के अंदर। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है ये क्वेश्चन भी मैंने सबसे पहले डिस्कस किया था, अब इसका आंसर भी डिस्कस कर लेते हैं। पहली बात तो ये कि जो तो जो इको सेंसिटिव जोन होते हैं भाई, वो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर मेंशन किए गए हैं, ना कि 72 के अंदर, यानी कि ये स्टेटमेंट तो गलत होगी। दूसरी बात, जो दूसरी स्टेटमेंट थी उसके अंदर हम बात करेंगे। स्टेटमेंट में तो बोल रहा था कि भाई जितने भी ह्यूमन एक्टिविटी हैं उसको ये प्रतिबंध लगाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ के ऊपर प्रबंध नहीं लगता भाई, यानी कि प्रतिबंध नहीं लगता है, वो रेगुलेट रहती हैं। रेगुलेट मतलब कि एक्टिविटीज़ में जो है कम ज़्यादा हो सकती हैं, लेकिन प्रोहिबिटेड नहीं होंगी, बुरी तरह से बंद नहीं होंगी। इसका मतलब दोनों ही स्टेटमेंट गलत हैं। तो आंसर होगा इसका option number D, neither one और टू। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, आईएएस के अलावा पीसीएस के अंदर भी पूछा गया, हो सकता है कि आने वाले पीसीएस के अंदर भी पूछा जाए। उसके बाद है, in the grassland trees do not replace the grasses as a part of ecology succession because of. ये क्वेश्चन भी आईएएस 2013 में आया है, यानी कि ग्रासलैंड के अंदर ग्रासेस की जगह ट्रीज क्यों नहीं आते जब भी इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है। अब ecology सक्सेशन क्या होता है भाई, पहले वो डिस्कस कर लेते हैं। इकोलॉजिकल सक्सेशन वो प्रोसेस है जहां पर एक टाइम के अंदर एक ecology कम्युनिटी के अंदर चेंज देखने को मिलता है, यानी कि उनके स्पेसिस स्ट्रक्चर के अंदर चेंज देखने को मिलता है। लेकिन ग्रासलैंड के अंदर जो है ये ecology सक्सेशन के बावजूद भी हमको सिर्फ ग्रास ही दिखती है, ट्रीज क्यों नहीं दिखते? इसका कारण है भाई पहली बात तो वाटर लिमिट एंड दूसरा फायर। फायर कैसे है कि रिसेंट टाइम में जो भी फायर हुई हैं उससे क्या किया है, उसने ग्राउंड की कंपोजिशन को चेंज कर दिया है। और दूसरी बात, जब ग्राउंड की कंपोजिशन चेंज हुई तो वहाँ पे उस टाइम पे पेड़ नहीं थे, तो वहाँ के पानी ने जो मोस्ट ऑफ सोइल थी उसको वहाँ से बहा कर ले गया और वहाँ पर एक तरह की एक पायोनियर पॉपुलेशन बना दिया। यहाँ पे वर्ड है पायोनियर पॉपुलेशन, इसका मतलब कि जब भी कोई इकोलॉजिकल सक्सेशन आता है उसके बाद जो चेंज होने के बाद जो पॉपुलेशन जनरेट होती है उसको हम लोग पायोनियर पॉपुलेशन बोलेंगे, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि ग्रास लैंड यहाँ पे बन चुका है और साथ में ग्रासेस जो हैं ज़्यादा पानी भी एब्जॉर्व करते हैं, ठीक है। तो इनके ज़्यादा वाटर जो ग्रासेस के लिए रहेगा, ट्री के लिए उतना एक्सपेक्टेड वाटर नहीं मिल पाएगा, इनके एक्सपेक्टेड वाटर चाहिए वो नहीं होगा। तो हम ये कारण इसका उचित बोल सकते हैं कि option number C water limits and fire is the right answer. I hope ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर होगा भाई, क्योंकि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है भाई अगर देखा जाए तो ये। उसके बाद है which of the following is not a biotic component of ecosystem. अब दो सिस्टम होते हैं भाई, एक बायोटिक ए, एक होता है अबायोटिक। बायोटिक मीन्स जो लिविंग कंपोनेंट होते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है नॉट ए बायोटिक, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं अबायोटिक, ठीक है, यानी कि जो नॉन लिविंग है। नॉन लिविंग के अंदर हम बोल सकते हैं rain, wind, temperature, altitude, soil, pollution, nutrient, pH, type of soil. इस क्वेश्चन में प्लांट भी लिविंग है भाई, बैक्टीरिया भी, एनिमल भी, तो नॉट लिविंग क्या है, एयर। हाँ, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी चीज़ बायोलॉजिकल ओ सॉरी इकोलॉजिकल बैलेंस बनाने में हेल्प नहीं करती है। अफ्रस्ट्रेशन मतलब के पेड़ों को लगाना भाई साहब, ठीक है। रेन वाटर मैनेजमेंट तो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है, ऊपर से बायोस्फीयर रिजर्व भी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं इकोलॉजिकल मेंटेनेंस के अंदर बैलेंस बनाने में। तो ऑप्शन क्या रह गया, कटिंग फॉरेस्ट, जिसको कि हम लोग बोल सकते हैं डिफॉरेस्टेशन। ये कभी भी इकोलॉजिकल बैलेंस बनाने में, क्योंकि ये पेड़ काट रहे हैं भाई, लगा नहीं रहे हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद आज की हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा पेयर करेक्टली मैच है। ऑप्शन नंबर ए है माउंटेन को बोला गया है मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम। तो भाई माउंटेन मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम नहीं होता है। कौन सा होता है मोस्ट स्टेबल इकोसिस्टम भाई, ये भी आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स के अंदर। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो इसके फर्स्ट पार्ट के अंदर, जो ecology का फर्स्ट पार्ट है भाई, उसके अंदर मैंने डिस्कस किया है कि सबसे स्टेबल इकोसिस्टम किसका है, वो लोग आप लोग देख सकते हैं। सेकंड है अबायोटिक कंपोनेंट। अबायोटिक कंपोनेंट का मतलब जो नॉन लिविंग कंपोनेंट है इकोसिस्टम के, तो बैक्टीरिया तो भाई लिविंग है, तो इसलिए ये भी ऑप्शन गलत है। उसके बाद है ग्रीन प्लांट इकोसिस्टम। तो ये ऑप्शन भाई मेरे को बिल्कुल सही लग रहा है, क्योंकि इकोसिस्टम के अंदर भी भाई ग्रीन प्लांट बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। क्योंकि इकोसिस्टम क्या है भाई, एक इंटरेक्शन है किसका, लिविंग का और नॉन लिविंग का, तो इसको हम लोग सही आंसर मानेंगे। Option number C is the right answer. तो ये तो था भाई आज का हमारा डिस्कशन। इसके बाद ecology ख़त्म हो चुका है। अब हम डिस्कस करेंगे पॉल्यूशन।
यानी कि नेक्स्ट वीडियो जो आएगी वो पोल्यूशन के ऊपर लेके आऊँगा मैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने स्टडी ग्रुप में भी शेयर करें ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा ले सके। तो चलिए जल्दी मिलेंगे। You guys keep on studying.